हलो बच्चो टाइप आफ सिस्टम में पहला जो होता है ओपन सिस्टम में बिसिकली क्या होता है बच्चो जहां पर एनर्जी और मैटर दोनों का सराउंडिंग के साथ जो होता है बच्चो क्या होता है ट्रांसफर अलाउड होता है तो उसको हम लोग बोलते हैं ओपन सिस्ट ऐसा सिस्टम जहां पर एनर्जी का ट्रांसपर तो अलाउड होगा बट मैटर यानि कि मास्क का ट्रांसपर नहीं होगा उसको क्लो सिस्टम करते हैं is isolated system isolated system बच्चो बहुत ही important है isolated system का मदलब बद है कि ऐसा system जो surrounding के साथ mask का तो transfer करेंगा मास का भी transfer नहीं करेगा energy का भी transfer नहीं करेगा दोनों का transfer जो नहीं करता है इसके लिए बच्चो क्या होना चाहिए कि वो जो system है वो तो closed होना ही चाहिए और most important है बच्चो इसका जो wall है वो adiabatic होना चाहिए और यह rigid vessel होना चाहिए अगर बच्चो non-rigid vessel होगा तो adiabatic wall होने के बावजूद भी वहाँ पर energy का transfer हो सकता है क्यों हो सकता है क्योंकि अगर non-rigid vessel है तो वहाँ पर work done कर सकते हैं ना वहाँ पर pressure volume work हो सकता है वहाँ पर expansion और compression work हो सकता है